हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to send emails for new Google Calendar events. तो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम Google Calendar और Gmail को कनेक्ट कर सकते हैं कि जैसे ही Google Calendar पे आप कोई नया इवेंट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली इस इवेंट की डिटेल्स आप शेयर कर सकते हैं Gmail के थ्रू किसी स्पेसिफिक पर्सन के साथ। अब ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Google Calendar और Gmail के बीच में कनेक्शन एक integration बना के। इसमें हमारा ट्रिगर होगा कोई नया इवेंट क्रिएट होना Google Calendar पे और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली इस इवेंट की डिटेल्स मेल के थ्रू किसी स्पेसिफिक पर्सन के साथ शेयर हो जाना। तो एक्शन इवेंट हमारा होगा सेंड ईमेल विद Gmail. तो आप कैसे बना सकते हो इस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं Google Calendar और Gmail को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो चलिए बनाते हैं कैसा automation Google Calendar और Gmail के बीच में कि जैसे Google Calendar पे आप कोई नया इवेंट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली किसी स्पेसिफिक पर्सन को एक मेल रिसीव हो जाएगा, वो भी पूरी इवेंट की डिटेल्स के साथ। अब ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Google Calendar और Gmail के बीच में कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट integrate कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे हंड्रेड फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट workflo पे, और एक नया workflo हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे आप क्रिएट workflo पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस workflo को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं send emails for new Google Calendar events. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया workflo बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स और कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड होते हैं। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए हमको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए आज हम चाहते हैं कि जब भी मैं Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट करूं तो ऑटोमेटिकली एक मेल नोटिफिकेशन सेंड हो जाए किसी स्पेसिफिक पर्सन को जिसको मैं मेल भेजना चाहता हूं, जिसके साथ मैं इवेंट की डिटेल शेयर करना चाहता हूं। अब ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कैसे करेंगे, इसके लिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो इसमें जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Google Calendar. जैसे ही Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट होगा इंस्टेंटली हमारा workflo ट्रिगर होगा और एक मेल चला जाएगा, वो भी स्पेसिफिक पर्सन को इवेंट की डिटेल्स के साथ। तो जाएंगे हम Pabbly Connect पे, सबसे पहले चूज करेंगे हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है Google Calendar.
यहाँ से मैंने चूज करी अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन और ट्रिगर इवेंट हमारा क्या होगा, न्यू इवेंट। जैसे ही Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट होगा इंस्टेंटली हमारा Workflow ट्रिगर होगा और एक्शन एप्लीकेशन मतलब Gmail से क्या होगा, एक मेल चल जाएगा, वो भी किसी स्पेसिफिक पर्सन को जिसके साथ हम मीटिंग की डिटेल शेयर करना चाहते हैं। तो एक्शन इवेंट हमारा क्या होगा, सेंड ईमेल। अब देखिए Gmail और Google Calendar दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले Google Calendar को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना है साइन इन विद गूगल, फिर आपको चूज करना अपना अकाउंट। यहाँ से मैंने चूज कर लिया अपना अकाउंट। फिर हमको एक्सेस प्रोवाइड करनी है Pabbly Connect को Google Calendar से कनेक्ट करने के लिए। और अब देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। फिर हमको चूज करना है कैलेंडर। तो देखिए Google Calendar पे मैंने कुछ कैलेंडर्स बना के रखे हैं, इनमें से एक कैलेंडर का नेम है डेमो टेस्ट। तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपना कैलेंडर डेमो टेस्ट। अब जैसे मैं इस पर्टिकुलर कैलेंडर पे कोई नया इवेंट क्रिएट करूंगा तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलते हैं हम Google Calendar पे, एक नया इवेंट हम यहाँ पे करते हैं क्रिएट। तो क्लिक करना आपको क्रिएट पे, जाना है इवेंट पे, फिर इस इवेंट को देना आपको एक टाइटल, फिर आपको डिसाइड करना है डेट एंड टाइम जिस दिन आपने इवेंट रखा है। गेस्ट आप ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, पर हम गेस्ट ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हम किसी पर्टिकुलर इंसान को ये मेल भेजना चाहते हैं कि हमने Google Calendar पे कोई नई मीटिंग रखी है। फिर आपको चूज करनी है लोकेशन, फिर आपको देना है मीटिंग का एक डिस्क्रिप्शन। तो मान लीजिए मैं एक मीटिंग रखना चाहता हूं एक स्पेसिफिक डेट पे, उसकी डिटेल्स मैं यहाँ पे करता हूं एंटर। तो मान लीजिए मेरी मीटिंग का टाइटल है अपकमिंग sales टीम मीटिंग। फिर हमको डिसाइड करना है डेट एंड टाइम। तो मान लीजिए डेट एंड टाइम है सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर, टाइम है मान लीजिए 11 A M to 12 P M। फिर आपको गेस्ट ऐड नहीं करने क्योंकि हम एक स्पेसिफिक पर्सन को ये मेल भेजना चाहते हैं। मान लीजिए मैं एक टीम लीड हूं और मैं एक टीम मीटिंग रख रहा हूं, तो मैं अपने टीम मेंबर्स को ये बताना चाहता हूं कि इस दिन मैंने एक टीम मीटिंग रखी है और आपको ये है कंटेंट प्रिपेयर करना है, इसलिए मैं यहाँ पे गेस्ट ऐड नहीं करूंगा। लोकेशन यहाँ पे मैं जरूर ऐड करूंगा। मान लीजिए लोकेशन है भोपाल हमारी मीटिंग की, और फिर आता है मीटिंग का डिस्क्रिप्शन। तो देखिए ये है मेरी मीटिंग का description. I hope this message finds you well. We have an important upcoming meeting that I wanted to inform you about. Please be prepared with your content. तो ये एक ऐसा मैंने डिस्क्रिप्शन डाल दिया अपनी टीम मीटिंग के लिए। अब जैसे मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो देखिए एक मीटिंग मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दी seventeenth of November 2023 11 A M Bhopal. Title है हमारा अपकमिंग sales टीम मीटिंग। अब हम जाएंगे Pabbly Connect पे, जैसे मैं सेव एंड सेंड टेस्ट के उसके बटन पे क्लिक करूंगा ऑटोमेटिकली इसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। और देखिए हमको एपीआई रिस्पॉन्स मिल चुका है। तो ये था हमारी मीटिंग का टाइटल। स्क्रॉल डाउन करते हैं हम नीचे, ये था हमारी मीटिंग की लोकेशन, ये था पर्सन का नेम डेमो टेस्ट जिनने मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है, और ये है पूरा डिस्क्रिप्शन हमारी मीटिंग का। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो वर्क कर रहा है। हमने Google Calendar के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे आप Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की ओर, मतलब हमारी एक्शन एप्लीकेशन पे, और Gmail की मदद से हम हमारे टीम मेंबर्स को नोटिफाई करेंगे कि इस दिन मैंने टीम मीटिंग रखी है और आपको ये ये कंटेंट प्रिपेयर करना है। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, और अब Gmail का अकाउंट हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना है कनेक्ट विद Gmail, फिर आपको चूज करना अपना अकाउंट जिससे आप मेल भेजना चाहते हैं। फिर आपको वापस ऑथराइजेशन प्रोवाइड करनी है, तो आप देखेंगे जो हमारा Gmail का अकाउंट है वो भी कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब अकाउंट कनेक्ट होते ही सबसे पहले हमको फिल करनी है रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस जिसको हम मेल भेजना चाहते हैं। तो मान लीजिए मैं एक स्पेसिफिक पर्सन को, अपने टीम मेंबर को मेल भेजना चाहता हूं, तो यहाँ पे मैं टाइप कर दूंगा उनकी मेल आईडी, वो भी manually, test at the rate pabblytudes dot com. आप चाहें तो और भी पर्सन को ये मेल भेज सकते हैं, आपको सिर्फ एक कॉमा लगाना है और किसी भी पर्सन की आप मेल आईडी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अगर आप एक से ज़्यादा टीम मेंबर्स को नोटिफिकेशन देना चाहते हैं कि आपने Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट किया है। फिर आता है सेंडर्स नेम। तो सेंडर्स नेम मान लीजिए है मेरा टीम लीड, ये हो गया सेंडर्स नेम। फिर आता है ईमेल का सब्जेक्ट। तो ईमेल का सब्जेक्ट हम यहाँ पे करेंगे मैप। अब ये मैप क्या होता है? मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पांस हमको मिल चुका है ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब Google Calendar से, इसी का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पर क्लिक करेंगे तो Google Calendar जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पर हम करेंगे क्लिक और यहाँ से मैप कर देंगे ईमेल का subject upcoming sales team meeting. अब मैपिंग इसलिए इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जो भी डेटा हम यहाँ पे मैप कर रहे हैं ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसका मतलब आप जैसे Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली उस इवेंट का जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, हमारा Workflow होगा ट्रिगर और एक मेल चले जाएगा, एक ईमेल नोटिफिकेशन चले जाएगा, वो भी किसी स्पेसिफिक पर्सन को कि हमने नई टीम मीटिंग रखी है और सब्जेक्ट ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। इसलिए मैपिंग होती है जरूरी प्रोसेस, क्योंकि जो भी डेटा मैप करते हैं वो ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाता है चेंज। ईमेल कंटेंट टाइम हम रखेंगे प्लेन। फिर आता है ईमेल कंटेंट। तो जो आप मेल भेजना चाहते हैं उसकी जो पूरी बॉडी है, जो आप मैसेज भेजना चाहते हैं वो हमको यहाँ पे करना है फिल। तो यहाँ पे मैं टाइप करूंगा डियर एम्प्लॉय, देंगे हम एक कॉमा, फिर हम यहाँ पे मैप कर देंगे मीटिंग का डिस्क्रिप्शन। तो डिस्क्रिप्शन क्या था हमारा, ये था हमारा description. I hope this message finds you well. इस तरीके का डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पे कर दिया पूरा map. Please be prepared with your content. और फिर यहाँ पे मैं टाइप कर दूंगा मीटिंग की लोकेशन और मीटिंग का डेट एंड टाइम। तो लोकेशन क्या थी हमारी मीटिंग की, वापस हम खोलेंगे Google Calendar, हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन। मीटिंग की लोकेशन थी भोपाल मध्य प्रदेश और मीटिंग का टाइम था start date and time seventeenth of November 2023 और टाइम था हमारा 11 AM। तो देखिए सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे कर दी है फिल। अब यहाँ भी मैंने यूज किया मैपिंग का। अब क्या होगा, जब भी आप Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली उस इवेंट का जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे अपडेट होगा, जो डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पे अपडेट होगा, लोकेशन और डेट और टाइम ऑटोमेटिकली यहाँ पे अपडेट हो जाएंगे। इसलिए मैपिंग करना होती जरूरी प्रोसेस। हम सिंपली क्लिक करेंगे हम save and send test request के बटन पे और अब देखेंगे सेम पर्सन को एक मेल रिसीव हो जाएगा, वो भी मीटिंग की डिटेल्स के साथ जो हमने क्रिएट करी थी Google Calendar पे। देखिए हमको एपीआई रिस्पॉन्स मिल चुका है, इसका मतलब सेम पर्सन को एक मेल जा चुका है। तो चलते हैं हम इनकी मेल आईडी पे चेक करते हैं और देखिए यहाँ पे हमको एक मेल हुआ है रिसीव, इसको हम करेंगे ओपन और देखिए dear employee, I hope this message finds you well, we have an important upcoming meeting that I wanted to inform you about, please be prepared with your content. Location है भोपाल मध्य प्रदेश और मीटिंग का डेट और टाइम है ये।
और मीटिंग का सब्जेक्ट है अपकमिंग sales टीम मीटिंग। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया जो वर्क करेगा हर 10 मिनट में, क्योंकि Google Calendar और Pabbly Connect के बीच का कनेक्शन एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। तो जो हमारे workflow का ट्रिगर है वो हर 10 मिनट में जाके Google Calendar में चेक करेगा क्या वहाँ पे कोई नया डेटा आया है, और अगर आया होगा तो इंस्टेंटली हमारा workflow ट्रिगर होगा और Gmail की मदद से एक मेल चले जाएगा, वो भी उस स्पेसिफिक पर्सन को जिसके साथ हम मीटिंग की डिटेल शेयर करना चाहते हैं। तो अगर आप भी इस workflow का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.